nameskar Dosto, Dosto मेरा नाम NARENDER Vikram Shah है। दोस्तों आज हम बात करेंगे tula rashi के बारे में। बारह राशियों में इसका सातवां नंबर है और शुक्र देवता की ये मूल त्रिकोण राशि मानी जाती है, जो कुंडली के सातवें भाव पे रहती है। दोस्तों दोस्तों आज हम बताएंगे कि tula rashi के jatak किस प्रकार होते हैं, क्या tula rashi के tatv होते हैं और क्या इसके गुण होते हैं। तो दोस्तों आज हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे और tula rashi के बारे में जो गहराई से आपको जानकारी देंगे। तो दोस्तों समय न गंवाते हुए चर्चा को शुरू करते हैं। nameskar Dosto, दोस्तों चर्चा को शुरू करते हैं। दोस्तों आज हमारी चर्चा का विषय है tula rashi. तो दोस्तों आज हम जानेंगे tula rashi के बारे में कि tula rashi के jatak किस प्रकार होते हैं और क्या tula rashi का गुण और tatv होता है। दोस्तों तो दोस्तों पहले बात करते हैं कि tula rashi. दोस्तों जो हमारी तीन राशियां होती है, एक होती है नाम अक्षर की राशि, एक होती है चंद्र राशि और एक होती है सूर्य राशि। जैसे कुछ लोगों का नाम व्यवहारिक नाम कुछ और होता है और कुंडली में कुछ नाम कुछ और होता है। तो दोस्तों जो कुंडली में होता है उसे चंद्र राशि कहते हैं, वही कुंडली मेन होती है। दोस्तों अगर आप अपनी कुंडली खोलोगे और कुंडली में जहाँ सात नंबर लिखा हुआ है, अगर चंद्रमा वहाँ है तो समझ लो आपकी tula rashi है। दोस्तों दोस्तों tula rashi तीन नक्षत्रों से मिलकर बनी होती है, क्योंकि जो प्रत्येक राशि होती है उसमें कम से कम तीन नक्षत्रों की ऊर्जा होती है। तो इसमें पहला नक्षत्र आता है चित्रा, दूसरा स्वाति और तीसरा विशाखा। चित्रा के आपके दो चरण आते हैं और स्वाति के पूरे चार चरण आते हैं और विशाखा के तीन चरण आते हैं। तो चित्रा के स्वामी मंगल हुए, स्वाति के राहु और विशाखा के गुरु। तो इस राशि में आपका ऊर्जा भी है, माया भी है, रहस्य भी है और ज्ञान भी है। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस राशि के चरण। प्रत्येक राशि में नौ चरण आते हैं दोस्तों। तो ये वो नौ चरण इस प्रकार है, यानी कि नौ अक्षर आएंगे और जिस भी इंसान का जिस अक्षर से नाम शुरू होता है, यानी जो मैं अभी अक्षर बताऊंगा, अगर आपका नाम उस अक्षर से शुरू होता है तो समझ लो आपकी tula rashi है। और वो अक्षर इस प्रकार है: रा, री, रू, रे, रो, ता, ती, तू, ते। ये वो नाम अक्षर है जिससे tula rashi बनती है। दोस्तों दोस्तों अक्सर आपने सुना होगा कि एक ही राशि के लोग होते हैं लेकिन उनका स्वभाव अलग-अलग होता है। वो इसी कारण होता है कि प्रत्येक राशि में तीन नक्षत्र की ऊर्जा होती है, जिस कारण थोड़ा बहुत आदमी का स्वभाव बदलता है। लेकिन इस राशि को जो पूर्ण रूप से रूल कर रहा है वो है शुक्र देवता। तो इस राशि में शुक्र देवता की पूर्ण ऊर्जा बनी हुई है दोस्तों, यानी कि गुण है दोस्तों इस राशि में।
अब दोस्तों बात करते हैं इनके चिन्हों के बारे में, क्योंकि अगर हर राशि के अपने चिन्ह होते हैं और चिन्हों से आप उस राशि को ढंग से समझ सकते हैं दोस्तों। तो मैं कुछ सवाल लिख के आया हूँ, उसके हिसाब से मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों इसका पहला सवाल पढ़ते हैं। इसका पहला सवाल कौन सा है दोस्तों? पहला सवाल इसका यह है कि इस राशि का चिन्ह क्या है। दोस्तों इस राशि का चिन्ह है तराजू। दोस्तों तराजू को बताया गया है बैलेंस। दोस्तों यानी कि किसी चीज़ को नापने की क्षमता, यानी कि बैलेंस करना। अगर पाँच किलो का सामान है तो पाँच किलो का वजन होगा, तो बराबर हो जाएंगे। तो ये राशि जो है ये बैलेंस की राशि है। और दूसरा दोस्तों तराजू किसके हाथ में है? पुरुष के हाथ में है। ठीक है, तो दोस्तों इससे आप अनुमान लगा सकते हैं जो tula rashi के jatak होते हैं ये बैलेंस टाइप के लोग होते हैं और हमेशा हर चीज़ को बैलेंस बना के चलते हैं। ये परिवार हो, समाज हो या अपनी पर्सनल लाइफ हो, ये किसी में भी कम ज़्यादा हिसाब किताब नहीं रखते, हर चीज़ को बैलेंस बना के रखते हैं, यानी कि संतुलन बना के चलते हैं। जैसे कुदरत होती है वो क्या बना के चलती है? संतुलन बना के चलती है, ना अधिक गर्मी ना अधिक ठंड, हर चीज़ का बैलेंस अपने हिसाब से, हर ऋतु के हिसाब से बदलता है मौसम। वैसे ये लोग होते हैं, ये असल में क्या बोलते हैं, परिवर्तनशील लोग भी होते हैं, ये बदलते भी रहते हैं हालातों के हिसाब से और हर चीज़ को बैलेंस बना के चलते हैं। दूसरा दोस्तों तराजू को बताया गया है असल में न्याय भी, क्योंकि जो आपका शुक्र राशि के लोग होते हैं ये काफ़ी न्यायप्रिय लोग होते हैं। ये किसी साथ गलत नहीं करते हैं, ना किसी साथ गलत होने देते हैं। जहाँ भी होंगे सही बात करेंगे, न्याय करेंगे और किसी साथ गलत होने नहीं देंगे। इन लोगों की खासियत बात होती है दोस्तों। दूसरा दोस्तों ये जो कमियां होती हैं उनको दूर करने में भी लगे रहते हैं और जो खूबियां होती हैं उनको लाने में भी लगे रहते हैं, क्योंकि हर चीज़ बैलेंस के हिसाब से चले। ये जितने अच्छे हैं उतने फिर थोड़े बहुत बुरे भी हैं, ये जितने मासूम हैं उतने फिर चालाक भी हैं। ये आदमी के हिसाब से खुद को बदलने की क्षमता रखते हैं। तो आप इस चिन्ह से ये अनुमान लगा सकते हैं, तराजू चिन्ह से दोस्तों। दूसरा दोस्तों ये राशि कौन सी है? ये चर राशि है। चर मतलब होता है चलने वाली राशि। तो दोस्तों ये जो लोग होते हैं ये कभी शांत नहीं बैठते हैं, ये हमेशा कर्म करते रहते हैं, ये कुछ ना कुछ कार्य करते रहते हैं। और दूसरा दोस्तों इनको घूमने फिरने का बड़ा शौक होता है। और मैंने अभी आपको बताया था कि समय के हिसाब से बदल जाना, क्योंकि परिवर्तन जो चर राशि होती है ये अपनी जैसे कुछ एक होती स्थिर राशि, यानी कि जो हमने सोच लिया, जो हम जिस प्रकार के हैं, बिल्कुल कट्टरपंथी, बिल्कुल हम वैसे रहेंगे, ये ऐसे नहीं होते। अगर इनको बात सही लगती है और अगर कार्य सही है तो दूसरे कार्य को छोड़कर जो कार्य कर रहे हैं उसको छोड़कर दूसरे कार्य कर सकते हैं। अगर उनको लगता है कि आपकी बात सही है तो अपना सिद्धांत को छोड़ के आपकी बात को मानेंगे। इसलिए इस चर राशि से आप ये अनुमान ला सकते हैं ये व्यक्ति परिवर्तनशील भी होते हैं दोस्तों। दूसरा दोस्तों इसकी दिशा बताई गई है पश्चिम। ठीक है दोस्तों, अब बात पढ़ते हैं अगला सवाल। हम्म।
कि इनके देवता कौन है। इनके देवता हैं यानी देवियां हैं, वह है माँ दुर्गा और माँ लक्ष्मी। यानी कि जो, क्योंकि जो शुक्र देवता कौन है, शुक्र असल में गुरु हैं और ऋषि हैं, और दूसरा इनकी बहन लक्ष्मी भी है। दूसरा महादेव ने इनको संसार में जितना भी सुख सुविधा धन दौलत के मालिक बना के भेजा है। बिना शुक्र के आप सुख नहीं ले सकते। इसलिए दोस्तों जब आप माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं तो माँ लक्ष्मी पूजा से हमें धन मिलता है और धन से हम साधन जुटाते हैं, अपना ख्याल रखते हैं और सामने वालों का ख्याल रखते हैं और खुशियाँ हासिल करते हैं। और दूसरा बताई गई दुर्गा, और आदमी कैसे हासिल करेगा? जिसमें हिम्मत होगी, जो मेहनती होगा, वो चीज़ों को हासिल कर सकता है, मेहनत के द्वारा धन अर्जित कर सकता है। तो इस आप इन देवियों से अनुमान लगा सकते हैं जो आपके tula rashi के jatak होते हैं, ये इनके अंदर काफ़ी इच्छाएं होती हैं, बड़े-बड़े शौक होते हैं, क्योंकि धन से ही इच्छाएं पूर्ण होती है, तो माँ लक्ष्मी इच्छाओं को पूर्ण करती है, तो इनमें काफ़ी इच्छाएं होती हैं। दूसरा माँ दुर्गा ये शक्ति की देवी हैं, तो ये लोग निडर होते हैं और शक्तिमान होते हैं, घबराते नहीं हैं। ये भी आप इस अनुमान भी लगा सकते हैं। और थोड़ा पढ़ते हैं इसका। हाँ, दूसरा कि ये ऐसे तो ये लोग क्रोधी नहीं होते, पर कभी-कभी अगर गुस्सा आ जाए तो बहुत खतरनाक गुस्सा आ जाता है, पर होता क्षणिक है, ठीक है। आप माँ दुर्गा से ये भी अनुमान लगा सकते हैं, क्योंकि माँ कैसी होती है, माँ गुस्सा तो करती है, लेकिन अगर बच्चे हाथ पांव जोड़ के माफ़ी मांगे खड़े रहें तो माँ माफ़ भी कर देती है, ठीक है। अगला सवाल पढ़ते हैं, इसका शुभ दिन कौन सा है? इसका शुभ दिन है शुक्रवार, ठीक है जी। अब अगला इसका रंग कौन सा है? इसका रंग बताया गया है, शुभ रंग बताया गया है नीला और हरा। अब नीला क्या है? नीला आसमान है, यानी कि विस्तार है। तो जो ये शुक्र राशि है विस्तार की राशि है, फैलाव की राशि है और गहराई की राशि है। ये jatak जिस काम में लगते हैं, जिस कार्य में, क्योंकि जो शुक्राचार्य है उनकी एक ही आंख है, ठीक है। तो ये लोग हर चीज़ को, हर कार्य को, हर समाज को, हर व्यक्ति को एक ही नज़र से देखते हैं, ये पक्षपात नहीं करते हैं। कह सकते हैं कि ये किसी की लाइफ में इंटरफेयर नहीं करते हैं, चाहते हैं कि इनकी लाइफ में इंटरफेयर ना करें, इनकी अपनी एक दुनिया होती है। दूसरा दोस्तों, जो नीला रंग है वो गहराई का रंग है। तो ये लोग हर कार्य में, यानी सुख कौन लेता है, जो छोटी छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढ सके। और छोटी छोटी खुशियाँ कौन ढूंढता है? जो उसकी गहराई में जाए, समझे कि ये चीज़ क्या और कितनी महत्वपूर्ण है, तब तो आदमी संतुष्ट होता है। तो नीला रंग इनको संतुष्टि देता है, गहराई देता है। हरा रंग होता है बुद्धि का, परिवर्तनशील का, फैसले करने का। तो इनके अंदर बुद्धि अच्छी होती है, हर बात को जल्दी समझते हैं। और हरा रंग ठंडक देता है, शांति भी देता है। तो ये शांत लोग होते हैं और लाइफ को एंजॉय करते हैं दोस्तों। अगला सवाल पढ़ते हैं, कि इसकी मित्र राशियाँ, मित्र राशि कौन सी है। इसकी मित्र राशि मिथुन राशि है और आपका कुंभ राशि है। और इसकी शत्रु राशि कौन सी है? सिंह राशि और धनु राशि इसकी शत्रु राशि है। अब बात करते हैं इसके, इसका गुण क्या है। इसका असली गुण है पार्टनरशिप और साझेदारी। ये पत्नी से भी पार्टनरशिप बना के चलते हैं और समाज से भी, यानी कि लोगों को साथ लेके चलते हैं दोस्तों। अब बात करते हैं इसका जो स्वामी है वो बताया गया शुक्र देवता। दोस्तों जो शुक्र देवता है उसको बताया गया भोग विलास का देवता बताए गए हैं। तो दोस्तों जो tula rashi के जातक होते हैं ये काफ़ी लाइफ को एंजॉय करने वाले होते हैं, क्योंकि इनको कपड़े पहनने का शौक होता है, अच्छा खाने खाने का शौक, मतलब कपड़ा ये नहीं दुनिया भर का हो, जितना हो अच्छा हो, जिससे सुंदर दिखे। दूसरा खाना खाने का शौक होता है, खाना ये नहीं पाउंटर खाना खाए, थोड़ा हो लेकिन बेहतर तरीके से पेश किया हो, ठीक है, इस तरह के इनके शौक होते हैं। इन्हें साफ़ सफाई का बहुत शौक होता है, क्योंकि जो शुक्र देवता को बताया गया है रंगीली, मतलब क्या है, जितनी संसार में जितनी भी रंगीनियाँ हैं, खुशियाँ हैं, उस सब के देवता शुक्र देवता हैं दोस्तों। और दोस्तों इसका जो गुण बताया गया है वो बताया गया रजोगुण। और रजोगुण को क्या बताया गया है? इच्छाएं। दोस्तों जो tula rashi के लोग होते हैं इनमें काफ़ी बड़ी बड़ी इच्छाएं होती हैं, क्योंकि क्योंकि रजोगुण मतलब होता है कर्म, जिसमें इच्छाएं नहीं होगी वो कर्म कैसे करेगा, और कर्म वही करेगा जिसकी इच्छाएं होगी। तो आज इनकी इच्छाएं बड़ी बहुत बड़ी बड़ी होती हैं कि लाइफ में कुछ करना चाहते हैं, संसार में कुछ करके दिखाना चाहते हैं, हर एक अच्छी चीज़ को पाना चाहते हैं, हर एक अच्छी चीज़ को भोगना चाहते हैं, कुदरत को देखना चाहते हैं। तो इस सब की, इन इच्छाओं को पूर्ति करने के लिए इंसान को कर्म करना पड़ता है। तो ये जातक काफ़ी कर्मशील होते हैं, तो रजोगुण इनके अंदर कर्म इच्छाएं देते हैं। दूसरा रजोगुण का जो फल को बताया गया दुखी, दुख। तो जो tula rashi के लोग होते हैं ये सब कुछ प्राप्त कर लेते हैं लेकिन फिर भी दुखी रहते हैं, कुछ ना कुछ इनको कमी रहती ही रहती है, हर किसी ब्लेम भी करते ही रहते हैं कि यार ये तो है पर वो नहीं है मेरे पास, वो इकट्ठा करना है, तो थोड़ा बहुत दुखी तो ये रहते हैं, ठीक है। ये आप इससे अनुमान लगा सकते हैं कि संतुष्टि कम होती है दोस्तों। दूसरा दोस्तों जो आपका शुक्र देवता है इसका तत्व बताया गया है जल। अब जल मतलब क्या हो गया कि जल मतलब होती है दया। तो जो tula rashi के लोग होते हैं, वैसे tula rashi का तत्व वायु है लेकिन शुक्र का तत्व जल है। तो जो आपके, क्योंकि इस राशि पे शुक्र पूरा प्रभाव डालता है, तो ये लोग काफ़ी दयालु होते हैं, हर किसी दया करते हैं, हर किसी से किसी की सुनते हैं, और यही दया इनके लिए कभी-कभी घातक भी बन जाती है। दूसरा, ये काफ़ी अच्छे प्रेमी होते हैं, रोमांटिक बहुत ज़्यादा होते हैं ये लोग, क्योंकि शुक्र क्या है, रंगीन है, चमक है इसमें ज़्यादा। तो ये लोग आप क्या करते हैं कि ये काफ़ी रोमांटिक होगा, प्रेम इनकी कमजोरी होती है, कामुकता इनमें अधिक होती है। ऐसे नहीं कि बिल्कुल पागल हो जाते हैं। ये लड़की ढूंढेंगे तो बेस्ट ढूंढेंगे, अगर लड़की है तो लड़का ढूंढेंगे बेस्ट, हर जगह मुंह नहीं मारेंगे, इनको बेस्ट चाहिए, अच्छा चाहिए, बेटर चाहिए। तो इनमें ये चीज़ होती है। तो कामुकता तो इनमें थोड़ी होती है लेकिन ऊटपटांग तरीके की नहीं होती है, ठीक है। दूसरा, प्रेम इनकी कमजोरी होती है, ये बिना पार्टनर के जी नहीं सकते हैं, ठीक है। और अगर इनको अच्छा पार्टनर मिल जाए, चाहे स्त्री हो चाहे पुरुष हो, तो ये लाइफ में बहुत बड़ी बड़ी उपलब्धियां हासिल करते हैं। और अगर इनको पार्टनर धोखा दे दे तो ये बहुत दुखी और टेंशन हो जाते हैं, यानी कि एक तरह से टूट के बिखर जाते हैं और अपनी लाइफ को सत्यानाश कर देते हैं। तो ये tula rashi की कमियां होती हैं। अब बात करते हैं अगली बात। दोस्तों, जो आपके tula rashi के लोग होते हैं काफ़ी बुद्धिमान होते हैं, ठीक है, क्योंकि इसका तत्व बताया गया वायु तत्व। वायु तत्व को बताया गया कम्युनिकेशन का, ज्ञान का, बुद्धि का। तो जो कला का भी, जो ये tula rashi के लोग होते हैं ये काफ़ी बुद्धिमान होते हैं, यानी कि काफ़ी अच्छा वक्ता होते हैं, क्योंकि प्रेम है, दया है, तो दूसरों की मन की बात को समझ जाते हैं, ठीक है। उनकी, उनको कहने की जरूरत नहीं है, ये उनके हवा से अनुमान लगा देंगे ये आदमी दुखी है कि सुखी है। और दूसरा, ये अपनी बातों से, क्योंकि जो शुक्राचार्य थे इनके पास संजीवनी बूटी थी, ठीक है, यानी कि दूसरों को जीवन देने वाला। वैसे दोस्तों ये ये लोग होते हैं, क्योंकि आप वायु तत्व में जुड़ गया, यानी कि अच्छे वक्ता होते हैं, तो ये अपनी बातों से दूसरों को संतुष्ट करना जानते हैं। और बातों से ही आदमी अच्छे व्यापारिक होते हैं, अच्छे बिजनेसमैन होते हैं लोग। तो इसी बातों से, कम्युनिकेशन से ये बड़े से बड़े व्यापार को खड़ा करने की क्षमता रखते हैं। मिलनसार, यानी कि ये लोगों को भीड़ इकट्ठी करना जानते हैं। समाज में ये हमेशा लीडरशिप रहते हैं, क्योंकि लीडर वही बन पाएगा जो लोगों को साथ लेकर चलेगा, और लोगों को साथ लेके वो चल सकता है जो लोगों की बात को सुने भी और सुनाए भी, लोगों की बात को समझे भी और समझाए भी, हर किसी के दिल की बात को जाने। तो ये सब इन्हें वायु तत्व देता है दोस्तों। दूसरा दोस्तों, वायु तत्व कला का भी कारक होता है। तो tula rashi के लोग होते हैं, इनमें कोई ना कोई एक्टिंग यानी कला का स्केल होता ही होता है। जैसे एक्टिंग हो गया, क्योंकि शुक्र का नाम कवि भी है, संगीत सुनने का इनको शौक होता है, एक्टिंग करने का शौक होता है, क्योंकि एक्टिंग तो वही कर पाएगा जो दूसरों को ऑब्जर्व करेगा, गौर से देखेगा। तो ये लोगों को बड़े नोटिस करते हैं, छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी चीज़ को भी। तो इसलिए मैंने एक्टिंग करने की कला होती है, होटल चलाने की कला होती है, बहुत से इनमें मतलब आर्टिस्ट टाइप के लोग होते हैं, साहित्यिक अच्छे होते हैं, ठीक है। तो इनमें कोई ना कोई कला ज़रूर होगी, फैशन डिजाइनिंग होते हैं, कला से जुड़ा होता ही होता है ऐसा व्यक्ति जो tula rashi से जुड़ा हुआ है। दूसरा दोस्तों, ये बड़े हंसमुख होते हैं, खुद भी खुश रहते हैं और समाज को भी खुश रखते हैं। तो मैंने कहा था ना, जो शुक्राचार्य थे, हाँ, एक बात शुक्राचार्य में थी, इन्होंने एक हज़ार वर्ष तक तपस्या करी थी, तब जाके ये शंकर भगवान से वरदान प्राप्त किया था। तो आप अनुमान लगा सकते हैं जो tula rashi के लोग होते हैं ये काफ़ी मेहनती और जिद्दी भी होते हैं। जिस चीज़ को ठान ले, जो जिनको चाहिए, उसको हासिल करने के लिए काफ़ी संघर्ष करते हैं और काफ़ी मेहनत भी करते हैं। दूसरा, संजीवनी क्या थी, जो मृत चीज़ को जीवित कर दे। ये शुक्राचार्य ऐसे थे, ये दैत्यों के गुरु थे, जो दैत्य मर जाते थे या राक्षस जो मर जाते थे तो उन्हें ये जीवित कर देते थे।
ठीक है। और ऐसे ये लोग होते हैं। अब हर आदमी तो शुक्राचार्य बन नहीं सकता, लेकिन जिनका शुक्र अच्छा है तो एक गुण उनके अंदर जरूर होगा कि लोगों को जीत करने का, यानी कि ये अच्छे मोटिवेशन भी देने वाले भी होते हैं, यानी कि इसे बोलते हैं ना कि किसी को ऊर्जा देने वाले होते हैं। कोई इंसान दुखी इंसान हो, परेशान इंसान हो, हताश इंसान हो, जिनके पास बैठा दो तो ये अपनी बातों से, अपने उत्साह से लोगों को उत्तेजित कर देते हैं, खुश कर देते हैं और हिम्मत भर देते हैं। ये इनकी खास बात होती है। दूसरा दोस्तों, शुक्र का संबंध हमारे वीर्य से भी होता है। तो दोस्तों जो tula rashi के लोग, वीर्य मतलब क्या होता है? उत्साह, ठीक है। तो ये लोग काफ़ी उत्साहित होते हैं, जोशीले होते हैं, हर काम को जोशपूर्ण करते हैं और ये जोश इनके चेहरे में दिखता है। दूसरा जो tula rashi के लोग होते हैं ये काफ़ी सुंदर होते हैं, क्योंकि इनको सुंदर बनने का बहुत शौक होता है। ये तरह तरह के बेहतरीन कपड़े पहनने का इनका मन करता है और ये पहनते भी हैं। जो tula rashi का jatak होगा अपने कपड़ों का विशेष ध्यान रखेगा, ऐसे नहीं कि उठाए पजामा और चल दिया घर से। ये हर एक चीज़ को डिजाइनिंग और ब्रांडेड, यानी कि ब्रांडेड चाहिए और अच्छा कपड़ा इंसान को सुंदर बनाता है और सुंदर दिखाता भी है। तो जो tula rashi के jatak होते हैं इन्हें कपड़े पहनने का बहुत शौक होता है। दूसरा, शुक्र का संबंध खुशबू से होता है। इन्हें तमाम तरह की हरियाली, पहाड़ों की खूबसूरती और परफ्यूम इन्हें बहुत पसंद होता है tula rashi के जातकों को। दोस्तों दूसरा दोस्तों, ये ना भीड़ से अलग दिखना चाहते हैं अपने आप को कि हम भीड़ से बिल्कुल अलग हैं, तो इसीलिए अपना बड़ा ख्याल रखते हैं ये लोग। और दूसरी बात है खूबसूरती। खूबसूरती तीन तरह की होती है, शरीर की अलग, कपड़ों की अलग और बातों की। तो इनमें बात करने का अंदाज़ अब इनका, इन मतलब इनका अंदाज़, इनका स्टाइल बड़ा अलग होता है। कपड़े पहनने का अलग, बात करने का अलग और दिखने का भी अलग। ये अपने आप को भीड़ से अलग दिखाना चाहते हैं और तारीफ़ सुनने का इनका बड़ा शौक होता है। लोग इनकी तारीफ़ सुन लें तो वहाँ एक घंटों बैठे रहते हैं। ये tula rashi की थोड़ी कमजोरी भी होती है tula rashi. और यही तारीफ़ सुनने की आदत ही इनसे मेहनत भी करवाती है कि बस मैं ऐसा बन के जाऊँगा, मैं ऐसा कार्य करूँगा तो लोग मेरी तारीफ़ करेंगे। तो ये तारीफ़ इनको गड्ढे में भी डाल देती है और कभी-कभी गड्ढे से उभार भी देती है। तो ज़्यादा तारीफ़ जब थोड़ा बहुत ऐसा होता है, अगर tula rashi के लोग जानते हैं कि और लोग ये इस राशि का व्यक्ति तारीफ़ सुन के पिघल जाता है, तो लोग बहुत तारीफ़ करते हैं उनकी और अपना काम निकाल के साइड हो लेते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ देखा गया है अक्सर। दोस्तों इसका जो तत्व मैंने बताया था, वायु तत्व बताया था। वायु क्या होती है? बहुत तेज़ बहती है। तो ऐसे ही लोग होते हैं, बड़े चौकन्ने होते हैं, सतर्क होते हैं। ये 24 घंटे दूसरों पर नज़र रखे हुए हैं और, और हमेशा डर लगाता है कि कोई इन पर नज़र तो नहीं रखा हुआ है, ठीक है। इसलिए अपनी मान सम्मान की अधिक परवाह करते हैं, क्योंकि समाज को ये ज़्यादा चलते हैं। क्योंकि ये यही क्यों मैंने कहा था ना कि इस राशि का संबंध माया से भी है, तो माया है दुनिया, संसार। तो इनमें लीडरशिप अच्छी होती है, समाज में ये एक्टिव होते हैं, समाज में इनका नाम होता है, समाज में पद होता है, क्योंकि दुनिया रजोगुणी है जिसपे धन दौलत है, नाम है, शोहरत है, दुनिया उसी की है। तो ये समाज में बड़े एक्टिव होते हैं, तो इस कारण अपने काम को लेकर बड़े सतर्क रहते हैं। ये जो भी कार्य करते हैं सोचते हैं कि वो देख तो नहीं रहा, कुछ सोच तो नहीं रहा, ठीक है। हाँ, प्रेम में अगर प्रेम हो जाए तब भी परवाह नहीं करते हैं, तब दुनिया देखे चाहे कुछ भी देखे, फिर तो क्यों प्रेम इनसे बराबर कोई हो नहीं सकता। बाकी जगह ये पूर्ण सतर्क रहते हैं, ये इनकी खासियत होती है tula rashi के लोगों की। दूसरा, मैंने अभी कहा था कि इनका तराजू होता है, ये काफ़ी न्यायप्रिय होते हैं, न्याय हमेशा करते हैं, बेईमानी कभी नहीं करते, लड़ाई झगड़े से दूर रहते हैं, हिंसा इनको पसंद नहीं होती है, ठीक है। और किसी साथ कोई अन्याय हो रहा होता है वहाँ जाके खड़े भी हो जाते हैं, इन लोगों की खासियत ये होती है tula rashi के लोगों की। और मैंने अभी आपको बताया था कि किसी भी चीज़ से पूर्णतः संतुष्ट नहीं होते हैं, तो शिकायत करने की इनकी आदत होती है, हर चीज़ें ब्लेम बहुत करते हैं। मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ, मैंने तो मैं ऐसा कर देता, मेरे पास समय नहीं था, मैंने तो वैसा कर देता, इस आदमी ने फलाना ऐसा कर देता, थोड़ा ये तो उनमें कमी रहती है। शिकायत अधिक करते हैं, अपने लोगों से अधिक प्रेम करते हैं, उनका बड़ा ख्याल रखते हैं, और बस यही इनकी कमी है कि बदले में ये उतना ही प्रेम चाहते हैं, ऐसा होता नहीं है, जिस कारण ये शिकायतों में लगे रहते हैं। tula rashi के लोग अच्छे कूटनीतिज्ञ भी होते हैं, क्योंकि जो शुक्र देवता हैं वो देवताओं के असल में गुरु थे, जो उन्हें कूटनीति सिखाते थे, देवताओं से कैसा बचा जाए, ठीक है। और एक विशेष बात देखना आप, ये भले ही गुरु तो थे दैत्यों के, लेकिन जो क्वालिटी शुक्र की है वो सब देवताओं की है। देवता सुंदर होते हैं, देवता साफ सुथरे होते हैं, देवता खाने पीने घूमने के शौकीन होते हैं, हर एक चीज़ दयालु होते हैं, संतोषक होते हैं। तो गुण भले ही ये रहे साथ इनके, पर ये असली गुण जो हर अच्छा शुक्र अगर होगा तो देवताओं का ही होगा अच्छा, ठीक है। तो ये भी आप नोटिस करना कि शुक्र जो ग्रह है वो इंसान को दाना नहीं देवता भी बनाता है। हाँ, ये एक बात आप नोटिस करना, आपको बुद्धि की बात बता रहा हूँ कि शुक्राचार्य की एक आंख है, ठीक है। तो इसलिए जब इंसान भोग विलास में आ जाता है तब सब एक समान हो जाते हैं, इसलिए अत्यधिक भोग विलास के चक्कर में नहीं रहना चाहिए, ठीक है। शुक्राचार्य और जो tula rashi के लोग होते हैं, भले इनको ये चीज़ें इनके हमेशा इनके आसपास रहती है, सब कुछ रहती है, लेकिन इनमें त्याग करने की क्षमता भी होती है। ये हर चीज़ को, हर गंदी, हर बेकार खाने को नहीं खाएंगे, हर जगह भोग विलास में नहीं लगे रहेंगे, इन्हें उत्तम चीज़ें रखने का शौक है, ठीक है। दूसरा है, इनके अंदर जेलेसी भी होती है, पर जेलेसी किस प्रकार की होती है? एक तो होती है मंगल वाली जेलेसी कि भाई जो इंसान ये कर पा रहा है मैं क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, और एक होती है वस्तुओं की, तो ये वस्तुओं की जेलेसी करते हैं कि अगर ये चीज़ इनके पास है तो मेरे पास क्यों नहीं है। तो राशि का जाता है यार इसके पास बड़ा मकान है तो मैं बड़ा मकान बनाऊंगा, तो ये साधनों की जेलेसी करते हैं। ये इनकी क्वालिटी बोलो, इनकी कमी भी बोल सकते हैं आप, ठीक है। इसी से ये हासिल चीज़ें भी हासिल करते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं जो tula rashi के जातकों का शारीरिक संगठन किस प्रकार का होता है, यानी शरीर की संरचना किस प्रकार की होती है। मध्यम अथवा लंबा कद, सफ़ेद रंग, और सौम्य स्वभाव और हंसमुख चेहरा, और यानी चेहरा भी अंडाकार का टाइप का होगा। और दूसरा है, ज़्यादातर tula rashi के जो लोग होते हैं उनके गालों में टिम्पल डिम्पल ज़रूर पड़ते हैं। अगर डिम्पल ना पड़े तो चेहरा गोल रहेगा। बाल बड़े काले काले होते हैं, अक्सर घुंघराले होते हैं और आंखें आंखें इनकी बड़ी चमकीली होती है और आकर्षणपूर्ण होती है और आईब्रो भी लगभग इनकी घनी ही होती है tula rashi के जातकों की। इनको खरीदारी करने का बड़ा शौक होता है, ये महंगी महंगी चीज़ें खरीदने का बहुत शौक रखते हैं। बिल्कुल ये मूड़ी होते हैं, ये शौक के लिए कुछ भी कर सकते हैं। ये इनकी खबर, ये कह सकते हैं कि वाकई tula rashi का जातक सही मायने में ज़िंदगी जीता है, अपना हर चीज़ को, हर शौक को पूरा करता है। कह सकते हैं कि इनको सुख ले, क्योंकि संसार में जितना भी सुख है, छोटा से बड़ा, उस सब के कारक शुक्र देवता है। तो ये छोटी सी छोटी चीज़ से भी सुख ले सकते हैं। ये नहीं कि उनको बहुत हाई फाई कर तभी ये सुखी रहते नहीं, ये झोपड़े में भी राय जैसी ज़िंदगी जीने की क्षमता रखते हैं। ये tula rashi के लोगों की खासियत होती है। उसको भी सजा सुजो को वैसा बना देंगे, ठीक है। tula rashi को बताया गया पार्टनरशिप। तो दोस्तों ये मित्रों को लेके, परिवार को लेके ये मिलके काम करना पसंद करते हैं, यानी कि ये टीम में काम करना पसंद करते हैं, ये सिंगल काम नहीं करते हैं। और असल में tula rashi को देखा भी गया है, जब ये टीम में ये मिलकर काम करते हैं तो अधिक सफल देखे गए हैं tula rashi के लोगों को। इनके भाग्यशाली अंक कौन सा होता है? छः, पंद्रह, चौबीस, तैंतीस, बयालीस, साठ इनका भाग्य अंक होता है। अब दोस्तों अब मुख्य मुख्य बात कर देता हूँ। जो tula rashi के जातक होते हैं ये अच्छा वक्ता होते हैं और इनमें काफ़ी रचनात्मक कार्य होते हैं, यानी कि इनमें कला होती है, गुण होते हैं। दूसरा, इनको कपड़े पहनने का शौक़ होता है, यानी कह सकते हैं इनको राजसी जीवन जीने का शौक़ होता है, जैसे कपड़े पहनने का शौक़, घूमने फिरने का शौक़, लिखने पढ़ने का शौक़। और मैंने बताया अच्छे वक्ता होते हैं, अच्छे लीडर होते हैं, ये समाज को बैलेंस बना के चलते हैं, लड़ाई झगड़े से दूर रहते हैं, मान सम्मान की परवाह करते हैं और न्याय प्रिय होते हैं, जो tula rashi के जातक होते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इसी के साथ मैं मैं समाप्त करता हूं। अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तब तक दोस्तों जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।